जब भी आप नया Puppy घर में लेकर आते हैं तब आप पर एक जिम्मेदारी आ जाती है और वो है Dog की ट्रेनिंग। बहुत से लोग एक शरारती छोटे Puppy को एक ऐसे ट्रेन कुत्ते में बदलने की कोशिश में लगे रहते हैं, लेकिन असल में ये ट्रेनिंग काफ़ी आसान है। इसके लिए एक सकारात्मक नज़रिया और हर दिन में से आपके कुछ मिनट की ज़रूरत होती है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करें। बहुत से लोगों के दिमाग में ये सवाल आता है कि Puppy की ट्रेनिंग कब शुरू करनी चाहिए, तो उसका जवाब है बेशर्ते आपके Puppy की उम्र कम से कम दो महीना हो चुकी हो। ट्रेनिंग अपने Puppy के साथ में बॉन्ड बनाने का एक अच्छा अवसर भी होता है। नए Puppy को घर से बाहर निकाले तब उसे बेल्ट में रखें ताकि वो आपके साथ बॉन्ड बना सके और किसी भी मुश्किल में ना पड़े। आपके Puppy को यदि नहीं मालूम होगा कि उसे कब आपकी तरफ देखना है तो आपके लिए उसको कोई भी काम सिखाना मुश्किल होगा। जब भी आपको आपके Puppy को बुलाना हो तो उसके नाम से बुलाए। अगर वो आपकी तरफ देखता है तो उसकी तारीफ़ करे या फिर उसे उसका मनपसंद खाना खिलाए। ऐसा करने से वो बहुत जल्दी अपना नाम समझ जाएगा।